हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम करने वाले हैं हमारे Human Resource Management के नेक्स्ट चैप्टर को। देखो ये, ये जो बुक है आपकी ग्रेजुएशन की है, ये है हमारे पास मास्टर्स की, एम कॉम की है और बी कॉम की है, दोनों के, और एम बी ए के अंदर भी आती है। मेरे पास अभी एम बी ए की बुक नहीं है फिलहाल, मैं आपको बता देती हूँ कि ये दो जो सब्जेक्ट है Human Resource Management आपका M com, B com and M B A, ठीक है, इन सभी कोर्सेज के अंदर आता है। और I hope आपके जो जो मैं वीडियो बना रही हूँ आप सभी के लिए हेल्पफुल होगी। आज हम करने वाले हैं हमारा next chapter Human Resource Planning का, ठीक है। आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको मैच कर लेना, then आप ये जो वीडियो है बना रही हूँ आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, ठीक है। आज हम हमारा सेकंड चैप्टर करने वाले हैं। इससे पहले हमारा फर्स्ट चैप्टर हो चुका है। देखिए क्या कह रहा है हमारा Human Resource Management जो प्लानिंग वाला चैप्टर है, ठीक है। चलिए जी शुरू करते हैं। नॉर्मल सी बात है, देखो आपको हर जो चैप्टर है आपको एग्जाम्पल से स्टार्ट होता है। आज फिर एक नया एग्जाम्पल के साथ लेके चलेंगे, ठीक है। चलो हम एग्जाम्पल लेने के लिए हमारी नोटबुक को आगे लेके आते हैं, ठीक है। देखो एक कंपनी है, अब कंपनी छोड़ो, पहले अपना ना घर से एग्जाम्पल लेते हैं। अपने घर में कोई प्रोग्राम होता है, मान लीजिए शादी हो रही है, ठीक है। शादी हो रही है तो हम क्या है, कोई ना कोई ना प्लानिंग तो करेंगे ना कि हमें कौन से फंक्शन के लिए कौन सी ड्रेस चाहिए, ठीक है। जैसे कि हल्दी के लिए कई काफ़ी सारे फंक्शन होते हैं, हल्दी होती है, मेहंदी होती है, और जो मेन फंक्शन होते हैं मेरे हिसाब से यही होता होगा, है ना। मेन कंटेंट लिखे लेती हूँ मैं, ठीक है। मेन फंक्शन जो होता है ये तीन फंक्शन होते हैं, ठीक है। अब देखो हल्दी के लिए कोई ड्रेस कोड छाट लीजिए, मेहंदी के लिए फिर कोई एक ड्रेस कोड अलग से, और मेन जो फंक्शन है वहाँ पे फिर एक ड्रेस कोड होता है। इनके लिए हम प्लानिंग करते हैं ना कि हाँ सभी भाई बहन हम क्या करेंगे, एक सेम ड्रेस डालेंगे, सेम यहाँ पे मेहंदी पे डालेंगे, सेम इयरिंग्स होंगे, सेम हमारे फुटवियर होंगे, ठीक है। सभी चीज़ें हम सेट करते हैं ना। तो इसी तरह से हमारी कंपनी के अंदर भी जब भी कोई नई रिक्रूटमेंट होती है, जब भी कोई नए पर्सन की ज़रूरत होती है, तो हम प्लानिंग करते हैं कि कारण क्या है हमें वहाँ प्लानिंग करने का। यहाँ पे कारण क्या है कि हमारे घर शादी हो रही है, तो शादी के फंक्शन में हमें ये तीन फंक्शन के लिए हमें क्या चाहिए, एक प्रॉपर ड्रेस कोड चाहिए, एक प्रॉपर ड्रेसिंग सेंस चाहिए, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के लिए भी हम क्या करते हैं, प्लानिंग चाहिए करते हैं। तो इसी तरह से एक कंपनी है, ठीक है। कंपनी के बारे में हमने प्रॉपर पढ़ लिया फोर्थ सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में, कंपनी लॉ के अंदर, ठीक है। और अब हम Human Resource Management की बात कर रहे हैं, आपके रियल लाइफ में भी एप्लीकेबल होते हैं। कभी अगर किसी पर्सन के घर में या कोई भी स्टूडेंट है उसके घर में अगर किसी व्यक्ति की जॉब लगी होगी ना, इवन वो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो चाहे वो सरकारी गवर्नमेंट सेक्टर हो, दोनों का प्रोसीजर सेम रहता है कि आपकी जैसे जॉब स्टार्ट रिक्रूटमेंट से होती है और वहाँ पर उसकी रिटायरमेंट पे ही फिनिश होती है, है ना। जैसे कि अपने अपने जो पापा की होती है जॉब, क्या है, लगी थी, लगने का प्रोसेस क्या था वो आप उनसे पूछना कभी, और जो आज मैं आपको पढ़ा रही हूँ वो आपका सेम रहने वाला है, ठीक है। हाँ, बस ये है कि थोड़ा टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है, थोड़ा सा जो, जो हर चीज़ें क्या हो रही है ट्रांसपेरेंसी के साथ हो रही है, फ़र्क बस इतना है, अदरवाइज सभी के सभी प्रोसेस सेम होती है। तो हम क्या कर रहे हैं, मान लीजिए हमें क्या है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पर्सन चाहिए, पर्सन चाहिए, व्यक्तियों, व्यक्ति चाहिए, उसके दो कारण हो सकते हैं। पहली बात, वो पोस्ट खाली होगी, जिस पोस्ट के लिए आप क्या करना चाह रहे हो, व्यक्तियों को अपॉइंट करना चाह रहे हो। पोस्ट खाली होने का कारण क्या है? पोस्ट खाली होने के कारण काफ़ी सारे हैं, जैसे कि उस, जिस, जिस पोस्ट पे पहले कोई व्यक्ति काम करता था, या तो उसकी ट्रांसफ़र हो गई होगी, या उसका प्रमोशन हो गया होगा, या फिर उसकी डेथ हो गई होगी, या रिट्रीचमेंट कर दिया होगा, या फिर रिप्लेसमेंट हो गया होगा, कुछ भी हो गया है, मतलब वो जगह खाली हुई है। खाली होने के कारण काफ़ी सारे हैं, वो सभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इस प्लेस को वापस भरने के लिए, इस प्लेस के ऊपर वापस एक व्यक्ति को बिठाने के लिए हमने क्या की, प्लानिंग की, ठीक है। अब यह ये तो है नहीं कि ऑर्गेनाइजेशन में केवल एक ही प्लेस खाली होगी, ऑर्गेनाइजेशन में काफ़ी सारे डिपार्टमेंट होते हैं, सेल डिपार्टमेंट होता है, परचेज डिपार्टमेंट होता है, कैश डिपार्टमेंट होता है, कैपिटल डिपार्टमेंट होता है, काफ़ी सारे डिपार्टमेंट होते हैं। सभी डिपार्टमेंट वाले क्या करेंगे, जो टॉप लेवल के मैनेजमेंट होंगे ना, अपने अपने रिक्वायरमेंट को एक्सप्लेन करेंगे कि हाँ हमें भी चाहिए, हमें भी चाहिए, हमें भी चाहिए, हमें दो व्यक्ति चाहिए, हमें तीन चाहिए, हमें चार चाहिए, हमें एक चाहिए। तो इन व्यक्तियों की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो मेन टॉप वाला जो बंदा होगा ना, मेन टॉप मैनेजमेंट होगी ना, वो क्या करेगी, फिर ये प्लानिंग करेगी, हाँ अब तो हमें क्या चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर व्यक्तियों की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो ये जो प्रोसेस होगी ना, तब जाके कहीं हम प्लानिंग से शुरू करते हैं। जैसे हम कहते हैं ना कि कोई चीज़ अगर आप कोई भी किसी भी चीज़ के लिए प्लानिंग कर रहे हो तो उसके पीछे एक ऑब्जेक्टिव होता है, उसके पीछे एक एम होता है, वो एम आपको पता है, ठीक है। अगर व्यक्ति ही नहीं होंगे तो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रॉपर वर्किंग नहीं होगी, प्रॉपर वर्किंग नहीं होगी तो सामान क्या है, बनेगा नहीं, सामान नहीं बना तो क्या होगा, प्रोडक्शन नहीं होगी तो क्या है, क्या सेल करोगे, कुछ भी नहीं बचेगा सेल करने के लिए। तो कहीं ना कहीं मैन पावर सेल को इफेक्ट कर रहे हैं। अगर सेल ही नहीं होगी तो इनडायरेक्टली आपका प्रॉफिट भी क्या होगा, जनरेट नहीं होगा। सेल नहीं होगी तो प्रॉफिट जनरेट नहीं होगी, प्रॉफिट जनरेट नहीं हुआ तो मतलब कि कंपनी क्या है, डूबती जा रही। तो समझ पा रहे हो मैं प्लानिंग को कहाँ मतलब रिलेट कर पा रही हूँ। प्लानिंग को आपके जो मेन फंक्शन है ना, मेन हर एक ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव होता है कि वो प्रॉफिट क्या करे, प्रॉफिट क्या करे, कमाए, प्रॉफिट क्या है, अर्न करे, उसको प्रॉफिट बचना चाहिए, है ना, इनकम उसकी जनरेट होनी चाहिए। अगर मैन पावर ही नहीं होगी तो उनका इनकम भी नहीं जनरेट होगी। तो इनडायरेक्टली वे से जो मैन पावर है, कंपनी के अंदर कोई भी चीज़ होगी, जो लिविंग थिंग्स है या नॉन लिविंग है, हर चीज़ ऑर्गेनाइजेशन को इफेक्ट डालती ही डालती है, ठीक है जी।
तो शुरू करते हैं। कहते हैं कि प्लानिंग क्या होती है, स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हो बचपन से, बचपन से दैट मीन्स आप प्लस टू से पढ़ते आ रहे हैं। क्या है प्लानिंग, क्या है एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम ये सोचते हैं कि, कि हमें what to do, how to do, whom to do, where to do, क्या करना है, कैसे करेंगे, कैसे करना है, कौन करेगा, कहाँ करेगा, किस परफॉर्मेंस के हिसाब से करेगा। तो ये सभी चीज़ें हमारी प्लानिंग के अंदर होती हैं, ठीक है। प्लानिंग का मतलब समझ में आया इतना। ह्यूमन रिसोर्स का मतलब हो रहा है कि आप अपने जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो ह्यूमन्स चाहिए उनकी रिक्वायर, उनकी जो हम क्या कर रहे हैं, प्लानिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब बात करेंगे, यहाँ पर देखो, अब देखो मैंने लिखा हुआ है, उनको पढ़ते हैं कि for a plan this activity human resource manager must understand the organisation strategy, goal of the organisation and motive. ये क्या कह रहे हैं, अगर आपको प्लानिंग करनी है ना किसी ऑर्गेनाइजेशन के रिगार्डिंग, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर आप इस कंपनी के रिगार्डिंग कोई प्लानिंग करना चाहती हो, ठीक है, तो इस और इस कंपनी के आपको उसकी स्ट्रैटेजी पता होना चाहिए कि कंपनी क्या स्ट्रैटेजी यूज़ कर रही है। अगर किसी पर्सन को अपॉइंट कर रही है तो किस स्ट्रैटेजी से पॉइंट ऑफ व्यू यूज़ कर रही है, कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑर्गेनाइजेशन का गोल क्या है, मेन गोल क्या है उसमें, क्योंकि गोल के अकॉर्डिंग ही क्या किया जाता है, मैन पावर को रिक्रूट किया जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए ऐसे पर्सन को अपॉइंट कर रहे हैं कि जिसे मशीन ऑपरेट करनी आनी चाहिए, ठीक है, और एक ऐसे पर्सन को अपॉइंट कर रहे हैं जिसको कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए। अब ये थोड़ी ना कि किसी भी व्यक्ति को हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपॉइंट कर लेंगे, नहीं ना, गोल के हिसाब से, समझ पा रहे हो, गोल जैसा भी होगा उसी के हिसाब से व्यक्तियों की अपॉइंटमेंट होगी। कंपनी का क्या मोटिव है, ऑर्गेनाइजेशन के इन तीनों चीज़ों को अगर ध्यान मद्देनजर रखकर हम क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं। नेक्स्ट क्या है, because the human resource requirement of the organisation is the affected by the various factor. मैंने भी आपको बोला जो ह्यूमन रिसोर्स की जो रिक्वायरमेंट होते हैं ना, काफ़ी सारे फैक्टर्स को इफेक्ट डालती हैं, जैसे कि corporate strategy, human resource planning, company productions, development and the which type of the technology use by the company etcetera. समझ पा रहे हो जो मैंने आपको यहाँ समझाया, अभी जो समझाया कि इनडायरेक्टली वे से कहीं ना कहीं कंपनी के जो मैन पावर है उनकी प्रोडक्शंस की, उनकी टेक्नोलॉजी के, उनके ऊपर क्या है डेवलपमेंट के, उनके सब के ऊपर इफेक्ट डालती है, ठीक है। अब देखो, अब मान लीजिए टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू एग्जांपल क्या है, मान लीजिए कोई कंपनी चाहती है, उसकी स्ट्रैटेजी ये है कि उसको क्या करना है, एक्सपेंशन करना है, अपने आप को फैलाना है मार्केट के अंदर, अपने आप को मतलब बहुत बड़े एरिया पे लेके जाना है। या फिर किसी कंपनी की ये भी हो सकती है डाइवर्सिफिकेशन लेके आए कि अपने मार्केट में अगर एक प्रोडक्ट वो लेके चल रहा है तो वो चाहता है कि मैं अपनी मार्केट के अंदर मैं दो प्रोडक्ट लेके चलूँ। पहले शर्ट शर्ट का काम करता था, अब शर्ट के साथ मैं क्या करूँ, जीन्स का भी काम करना शुरू कर दूँ। समझ पा रहे हो? डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है कि आप एक प्रोडक्ट के, मान लीजिए मेरी ये दुकान है, मैं पहले दुकान में क्या कर रही थी, बस क्लोथ क्लोथ की क्या कर रही थी, सेलिंग कर रही थी। बट अब मैंने क्या की, क्लोथ के साथ शूज़ भी रख लिए मैंने, ठीक है, कॉस्मेटिक का सामान भी रख लिया, एक दो सामान साथ बेचना। एक्सपेंशन का मतलब होता है कि अपने बिजनेस को थोड़ा सा बढ़ाना, मार्केट के अंदर अपने एरिया को एक्सटेंड करना, ठीक है। यहाँ पे प्रोडक्ट के अंदर डाइवर्सिफिकेशन आई है।
In a both situation require the additional man power resource for the organisation. अगर आप किसी भी कुछ भी करना चाहते हैं, इन दोनों सिचुएशन में हमें क्या चाहिए, मैन पावर चाहिए। क्या कह रहे हैं, where in the necessary conditions में भी adversely affect the human resource management. कई बार ऐसी कंडीशंस आती है जिसके कारण क्या है, ह्यूमन रिसोर्स की रिक्वायरमेंट कुछ ज़्यादा पड़ जाती है, कभी-कभी कम पड़ती है। अब देखो एग्जाम्पल यहाँ पे लॉकडाउन का भी आ जाता है। जब अपने इंडिया के अंदर जब लॉकडाउन लगा था, जो प्राइवेट सेक्टर्स के मोस्ट, मोस्ट ऑफ जो एम्प्लॉयज़ थे उनको क्या किया था, हटा दिया गया था। कारण क्या था, अब देखो सबसे ज़्यादा वहाँ, वहाँ पे तब क्या सेल हो रहा था, नॉर्मल सी बात है सैनिटाइज़र हो रहे थे। तो जो सैनिटाइज़र है, हैंड वॉश है, इन्हीं की ज़्यादा क्या है मेडिसिन्स है, या फिर हम कहते हैं डेली बेसिस की जो सामान है उनका यूज़ हो रहा था। अब ये थोड़ी ना कार कंपनी की ज़्यादा सेल इंक्रीज होगी होगी, प्रोडक्शन जो बाकी जो जैसे अदर जितने भी मटेरियल्स जो भी बाकी जितनी भी दुकान थी, इन तीन चार दुकानों को छोड़ के, जैसे कि ये कह रहे हैं ना ज़रूरी सूच-, ज़रूरी जो काम आने वाली जो दुकानें हैं वो ओपन रहेगी, यही अनाउंसमेंट थी ना। बाकी जो बची दुकानें हैं जैसे फर्नीचर की होगी, इलेक्ट्रिसिटी वाले की होगी, ठीक है, टैप वाले की हो गई है, बाकी जितनी भी, बाकी जितनी भी दुकान है उनका जो सेल है, उनकी प्रोडक्शन है, उनके प्रॉफिट में इफेक्ट डाला या नहीं डाला। तो उन्होंने क्या किया था, अपने जो मैन पावर है उनको वा-, वापस निकाल दिया था कि अगर सेल ही नहीं हो रही, प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा, प्रॉफिट ही नहीं जनरेट हो रहा, तो हम एम्प्लॉय को कहाँ से देंगे। तो इन्होंने क्या किया, निकाल दो, है ना। बट गवर्नमेंट तो भाई गवर्नमेंट वालों को तो नहीं निकाल सकते थे। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई सिचुएशन, इन्फ्लेशन, रिसेशन, जो आपके जितनी भी मंदी काल में जो जैसी भी सिचुएशन होगी वो सभी चीज़ें इफेक्ट डालती ही डालती हैं ह्यूमन रिसोर्स की प्लानिंग के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने मीनिंग लिखा क्या हुआ है कि human resource planning is also known as the man power planning. Man power planning क्यों कहा गया है, क्योंकि इसके अंदर हम व्यक्तियों को ही अपॉइंट करते हैं। किसको करते हैं, व्यक्तियों को ही अपॉइंट करते हैं। It is a consider as the quantitative measurement of the future human resource requirement of the organisation. ये क्या है, ये क्वांटिटेटिव एलिमेंट्स है, क्योंकि आज अब देखो हमें, हमें क्या था कि लॉकडाउन लग गया तो कहीं ना कहीं जो ऑर्गेनाइजेशन के जो, जो प्लानिंग करने वाले पर्सन होते हैं उनके दिमाग में ये आ गया होगा कि अगर सेल नहीं होगी, प्रॉफिट नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं जो हमारे पास जो एग्जिस्टेंस में जो मैन पावर है उसको हमें निकालना पड़ेगा, है ना। अब ये देखो, अब गर्मी आ रही है, आ रही है ना गर्मी, तो एसी, कूलर, फैन का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, जिसके लिए एसी, कूलर, फैन प्रोडक्शन करने वाली मैन पावर को क्रिएट किया जाएगा। तो ये जो चीज़ है ना, पहले ही हम सोच, अब देखो बारिश हो रही है, बारिश के अंदर जो, जो बाकी जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं, जैसे कि अम्ब्रेला हो गया, रेन कोट हो गया, इनके, इनको बनाने के वाले जो टेलर्स होते हैं ना, उनकी भी जो क्या है रिक्रूटमेंट करनी पड़ती है हर एक बिजनेस को। ये बहुत बड़ा जाल है बच्चे, बहुत बड़ा जाल। तो इन सभी की रिक्रूटमेंट करने के लिए हमें पहले ही प्लानिंग करनी पड़ती है, क्योंकि जिससे क्या है हमारा फ्यूचर सिक्योर हो जाए। अब देखो जून जुलाई के अंदर जब क्या है सावन आएगा तो क्या होगा, बारिश बहुत ज़्यादा होगी। बारिश तो वैसे अभी भी हो रही है, बट अभी क्या है थोड़ा टेम्परेरी है, है ना। बट उस टाइम पे क्या है, एक दो महीने के लिए परमानेंटली बन जाएगी, एक दो महीना परमानेंट, समझ पा रहे हो। तो क्या है फ्यूचर क्या है उनका कि अमरेले की जो है और जो, जो रेनकोट है उनकी प्रोडक्शन ज़्यादा होगी। और अगर मैं ये बात कहूँ हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर के अंदर अगर वहाँ की एग्जाम्पल दूँ तो वो एग्जाम्पल वहाँ सूटेबल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वहाँ पर बर्फ़बारी, बारिशें कंटिन्यूसली होती रहती है, वो उनका सीजनल नहीं है, उनका रेगुलर प्रोडक्ट होगा, समझ पाए ना। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो क्या करते हैं, मैन पावर की प्लानिंग करते हैं, जिससे उनका क्या है, फ्यूचर सिक्योर हो सके। It is a forward looking functions and there is a future oriented approach. ये क्या है, आगे की ओर देखने वाला फंक्शन है, जिससे क्या है, इसे हम ये भी कहेंगे फ्यूचर ओरिएंटेड, इसे हम अप्रोच कहेंगे। मैनेजमेंट, uh, डिटरमाइंस क्या कह रहे हैं कि how an organisation should be move for its current man power positions, it desire the man power position. ये पता है क्या कह रहा है कि कैसे एक ऑर्गेनाइजेशन अपनी करंट मैन पावर को लेकर अपने फ्यूचर की रिक्रूटमेंट को, अपने फ्यूचर की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर पाएगा और कैसे फ्यूचर की मैन पावर को सोच पाएगा, उसे अपॉइंट कर पाएगा, ठीक है। Management also ensure that the right number of a people and the right kind of the people at the right time doing the right thing. सही बात सुन रहे हो कि कैसे मैनेजमेंट ये यकीन अपने आप को दिलाएगा या फिर अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, अपनी सोसाइटी को दिलाएगा कि जो हम अपॉइंट कर रहे हैं वो सही पर्सन है, सही, सही कार्य करने वाला पर्सन होगा, ठीक है, सही टाइम पे अपॉइंट हो रहा है और सही काम करने वाला व्यक्ति होगा। समझ पा रहे हो कि right person is appointed at a right place and right time पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो डेफिनेशन लिखी हुई है जस्टर के द्वारा, क्या है, man power planning is the process including the forecasting, developing and controlling. सभी आगे लाइन अभी मैंने समझाया कि ये फोरकास्टिंग है, फ्यूचर के प्रति हम क्या सोचते हैं, कंटिन्यूसली सोचते रहते हैं कि हमें कितनी मैन पावर की जरूरत पड़ेगी। डेवलपिंग है एंड कंट्रोलिंग है, किसकी, मैन पावर की। By which a firm is ensure it has the right number of the people and the right kind of the people and at a right place at the right time doing the things for which they are economically most useful. देखो मैंने ये लाइन इसलिए पहले लिखी थी क्योंकि ये आपकी लाइन जो है इनडायरेक्टली वे से, सॉरी डायरेक्टली वे से आपकी डेफिनेशन से भी पूरी डेफिनेशन कभी सोचोगे, अगर आप ये लाइन याद कर लोगे तो आपकी सारी की सारी definition as it is learn हो जाएगी। तो मैं तभी बोल रही हूँ क्योंकि जब मैंने क्वेश्चन पेपर को अपलोड किया था, क्वेश्चन पेपर के अंदर मैंने बताया था कि किस तरह से Question Paper को अटेम्प्ट करना चाहिए। तो यहाँ पर देखो इंट्रोडक्शन कुछ इस तरह का होगा और फिर आपका मीनिंग इस तरह से होगा, फिर आपकी डेफिनेशन इस तरह से होगी। समझ पा रहे हैं? तो क्या हुआ, जस्टिन, जस्टिन ने क्या कहा है कि मैन पावर एक इस तरह से प्लानिंग है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, लोगों की बारे में फॉर फ्यूचर के बारे में सोचते हैं कि हमें कितने चाहिए, उनकी किस तरह से डेवलपमेंट होगी, हम उसके ऊपर किस तरह से हम कंट्रोल कर पाएंगे कि हाँ वो सही काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे, अगर नहीं कर रहे तो उन्हें ट्रेनिंग की ज़रूरत होगी, ठीक है। By which a firm is ensure, किस तरह से फर्म इंश्योर करेगी, अपने आप पर यकीन दिलाएगी कि जो हमने जो पर्सन अपॉइंट किया है वो सही व्यक्ति है, सही कार्य करने वाला व्यक्ति है, सही टाइम पे अपॉइंट किया और सही काम करने वाला हो, ठीक है। फॉर विच, क्यों? क्योंकि बिजनेस के लिए वो इकोनॉमिकल होना चाहिए, कि कहने का मतलब वो काम इस तरह से परफॉर्म करे कि वो किसी तरह से नुकसान ना करे। एग्जाम्पल के तौर पर अब ये एक व्यक्ति, एक सेकेंड, एक व्यक्ति है, ठीक है, ये जो व्यक्ति है ये एक दिन के अंदर, वन डे के अंदर कितनी यूनिट प्रोड्यूस कर लेता है, बीस यूनिट प्रोड्यूस कर लेते हैं, ठीक है। और एक दूसरा व्यक्ति है वो एक दिन के अंदर कितने यूनिट प्रोड्यूस कर लेता है, वो पंद्रह यूनिट प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो ये ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर उसने ये वाला पर्सन अपॉइंट किया होगा तो वो कहीं ना कहीं उसके लिए इकोनॉमिकल होगा, क्योंकि वो इससे पाँच यूनिट ज़्यादा बना रहा है, जिससे क्या है कंपनी की कॉस्ट भी कम आएगी, जिससे क्या है वो कॉस्ट कम आएगी तो प्रॉफिट ज़्यादा जनरेट होगा, तो इकोनॉमिकल होना चाहिए और बहुत ही यूजफुल होना चाहिए वो पर्सन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। बेनिफिट एंड इंपॉर्टेंस की बात की जाए, बहुत ही छोटा चैप्टर है, बेनिफिट के बाद सीधा प्रोसेस आएगी, प्रोसेस के बाद फिर हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। सबसे पहले क्या है, बेनिफिट क्या है Human Resource Planning का, to meet up recruitment so requirement of the organisation. Organisation को ये पता चल जाएगा कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। हर एक डिपार्टमेंट वाले क्या करेंगे, अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपनी कमांड भेजेंगे कि हमें दो व्यक्ति चाहिए, हमें तीन व्यक्ति चाहिए, हमें चार व्यक्ति चाहिए, ठीक है। To do work in the, एक सेकेंड देखो क्या लिखा हुआ है, to do work in the organisation, every organisation need a personnel of the desired skill and knowledge experience means organisation job nature क्या होता है, define the some qualifications and the experience और human qualification knowledge and experience. पता है क्या कह रहा है, हर एक डिपार्टमेंट में अलग अलग एक्सपीरियंस चाहिए, अलग अलग नॉलेज चाहिए। अब मैं कहूँ कि सेल डिपार्टमेंट के अंदर व्यक्ति चाहिए, तो सेल डिपार्टमेंट वाले के अंदर जो क्या है, कैसे व्यक्ति अपॉइंट होंगे, जिनको फील्ड का काम, मार्केटिंग का काम पता होगा, ठीक है, अपने प्रोडक्ट को दूसरों के सामने रिप्रेजेंट करने का पता होगा, है ना। अगर परचेज डिपार्टमेंट की बात करें तो परचेज डिपार्टमेंट में वे सभी व्यक्ति आएंगे जिसके, जिसको क्या है सामान परचेज करना आता होगा, अपने जो सेलर है, अपने जो बायर है, दोनों के साथ डील करना उन्हें आता होगा, और इस तरह से डील करना आता होगा कि ना तो सामान महंगा खरीदे और ना ही सामान महंगा बेचे। समझ पा रहे हो, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से होना चाहिए। तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उसकी जॉब के अंदर उसकी जो क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस अलग-अलग होती है, और वो क्वालिफिकेशन और वो एक्सपीरियंस क्या होना चाहिए, उस ह्यूमन के साथ मैच होना चाहिए जिसे वो अपॉइंट करने जा रही हैं। गॉट it, समझ में आया पहला पॉइंट। तो उनकी रिक्वायरमेंट पता चल जाती है हर एक ऑर्गेनाइजेशन की प्लानिंग से। नेक्स्ट आ जाता है counter balance in, in security and the changes.
क्या कह रहे हैं? काउंटर बैलेंस का मतलब समझ पा रहे हैं? बैलेंस करना, हर एक सिचुएशन को क्या है, बैलेंस करना। अगर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ज़्यादा व्यक्ति हैं तो उसको कहीं और शिफ्ट कर देना, कम है तो कहीं और से अपने जगह शिफ्ट कर लेना। समझ पा रहे हो? बैलेंस किस में कर रहे हैं? ह्यूमन रिसोर्स के अंदर और नॉन ह्यूमन रिसोर्स के अंदर। समझ गए होंगे। ह्यूमन रिसोर्स मतलब कि मैन पावर और non human resource management that means machinery होगी, मटेरियल हो गया, मनी होगी। दोनों के बीच में क्या होना चाहिए? बैलेंस होना चाहिए। कहने का मतलब कि मान लीजिए आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट, बहुत सारी, समझ पा रहे हो, पूरा कॉलेज जो तुम्हारी जितनी क्लास में जितने बच्चे हैं ना, सारे के सारे उस मान लीजिए वो ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो, ठीक है। बट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करने के लिए आप आ तो गए, बट आपके पास मशीन नहीं है। मशीन है तो इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही, इलेक्ट्रिसिटी आ रही है तो बार बार कट हो रही है, शॉर्ट कट हो रही है, ठीक है, समझ पा रहे हो। कहने का मतलब आपके पास ये जो नॉन लिविंग रिसोर्सेज है ना, नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज है, वो प्रॉपर वे में नहीं है। अगर आपके पास मशीन है, मटेरियल है, पर पैसे नहीं है, पैसे भी कहीं ना कहीं इफेक्ट डालेंगे, है ना। अगर मटेरियल मनी, मनी भी है, मशीन, मशीन भी है, मटेरियल नहीं है, तो मटेरियल के बिना आप कैसे कोई सामान को प्रोडक्शन कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना। इससे अपोजिट ये भी हो सकता है कि आपके पास ये सारी चीज़ें हों, मैन पावर ही नहीं है। मैन पावर ही जैसे कि होता है ना कि कॉलेज के अंदर स्टूडेंट्स ही स्टूडेंट्स आ रहे हैं, टीचर ना हो, है ना। ये भी हो सकता है टीचर टीचर आ रहे हैं, स्टूडेंट ना हो, कोई ना कोई फैक्टर। अगर दोनों आ रहे हैं बट ब्लैक बोर्ड नहीं है, बुक नहीं है, कहीं ना कहीं वो चीज़ इफेक्ट डालेगी ना। बट टीचर अपने पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा देगा, बट कहीं ना कहीं वो चीज़ें इफेक्ट डालेगी ना। एक इफेक्टिव टीचिंग होने के लिए हमें सभी चीज़ों की ज़रूरत होती है। अब मुझे यहाँ पे पढ़ाने के लिए ये कॉपी भी चाहिए, मुझे साइड में जो अलग से आपको एग्जाम्पल समझाने के लिए कॉपी भी चाहिए, आपको डिफरेंट डिफरेंट मैंने पेन कलेक्ट कर रखे हैं। अगर ये नहीं होंगे तो मैं अपने टीचिंग को इफेक्टिव वे से नहीं समझा पाऊँगी, अपने जो लेसन है उसको नहीं अपने तुम्हें एक्सप्लेन कर पाऊँगी। तो कहीं ना कहीं ये सभी चीज़ें एक दूसरे को इफेक्ट डालती हैं। तो सिचुएशन नंबर वन क्या है कि in organisation में have the adequate non human resources but non available of the inadequate human resources. Means आपके पास प्रॉपर मात्रा में नॉन ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है बट आपके पास ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट नहीं है, वो भी सिचुएशन आपके लिए गलत है। अगर आपके पास ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है but non human resource management नहीं है तो वो भी चीज़ आपके लिए गलत है, ठीक है। In a both situation no production is done. इन दोनों सिचुएशन में चाहे ये ना हो चाहे वो ना हो, प्रोडक्शन तो फिर भी नहीं होना, होना कंपनी को लॉस है भाई, है ना। So human resource planning is determine the adequacy of the all resources. Proper way में सभी रिसोर्सेज को अवेलेबल कराने की कोशिश करती है ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है।
कि जो हम प्लानिंग करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है to help in the checking the labour imbalance. Labour imbalance के बारे में समझ गए होंगे कि लेबर आपकी ना तो ज़्यादा हो ना कम हो। ओ मैंने वो पहले जो लाइन बोली थी ना सरप्लस वाली कि इस डिपार्टमेंट से उसमें, ये यहाँ आएगी, यहाँ रिसोर्सेज का था, ये यहाँ पे लेबर का है। क्या कह रहे हैं कि shortage and the surplus of the man power is not a good for their organisation, it's proof very expensive for the organisation. ये बहुत ही एक्सपेंसिव कहीं ना कहीं साबित होगी, ठीक है। कहने का मतलब अगर आपके पास क्या है जो जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मैन पावर क्या है सरप्लस में है, सरप्लस में दैट मीन्स आपके पास ज़्यादा है, आपको चाहिए एक हज़ार सौ, चलो सौ व्यक्ति चाहिए, आपके पास है डेढ़ सौ, तो जो बीच का जो पचास, पचास बंदे हैं ना, ये आपके पास क्या है सरप्लस है। तो आप इसको क्या कर सकते हो, किसी और डिपार्टमेंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हो, क्योंकि किसी और डिपार्टमेंट के अंदर किसी इन पर्सन की जरूरत हो, है ना। दिस रिसोर्सेज में भी अंडर यूटिलाइज, कहने का मतलब यह है कि आप अपने रिसोर्सेज का प्रॉपर वे से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हो, है ना। नेक्स्ट क्या है, if the case of the shortage of the human resource, तो आपने क्या किया, the physical resources can't not be utilise. समझ पा रहे हो? कहने का मतलब यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स आपकी शॉर्टेज में है। यहाँ पे ना दो पॉइंट आ रहे हैं, दो पॉइंट आ रहे हैं। आप एक तो ये कर सकते हो कि आप अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रांसफ़र कर सकते हो किसी और डिपार्टमेंट जहाँ पर शॉर्टेज है, पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि, कि अगर आपके पास ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ह्यूमन जो पावर है, मैन पावर जो अगर आपको सौ चाहिए थे, आपके पास पचास है, तो बीच के जो पचास बचे ना, इनकी ना होने की वजह से आपके पास जितने भी अदर रिसोर्सेज थे ना, non human resource, physical resources का आपने प्रॉपर यूटिलाइज नहीं किया। कि मशीन रखी थी आपने, वो मैन पावर ही नहीं है तो प्रोडक्शन भी नहीं होगा, है ना। पचास बंदों ने तो अपना काम कर दिया, बट पचास का तो रहता है ना, तो अपने जो बाकी बचे रिसोर्सेज है ना, उनका प्रॉपर यूटिलाइज नहीं हुआ। अगर इन केस मान लीजिए आपके पास मैन पावर ज़्यादा है, तो आपने क्या किया, जो ऑलरेडी एग्जिस्ट में थे ना जो आपके पास सामान, उनका आपने को बहुत ही ज़्यादा यूटिलाइज कर दिया। दोनों पॉइंट आगे समझ में। नेक्स्ट आ जाता है right size of the human resource requirement of the organisation. क्या कह रहा है कि राइट साइज में होने चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कोई एक पोस्ट खाली है, एक में दो दो व्यक्ति काम कर रहे हैं। कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कुछ जो कुछ एक पोस्ट, सम पोस्ट जो है ना, क्या होगी, वैकेंट होगी, ठीक है। कारण क्या है वैकेंट होने का, रिटायरमेंट है, एक्सीडेंट्स है, रेजिग्नेशन है, प्रमोशन है, डेथ ऑफ द एम्प्लॉय है। ये सभी कारण है जिनकी वजह से क्या है आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जगह खाली होती है। Consequently, this is a constant need of the replacement people through human resource planning estimate the future requirement of the organization. हमें पता होता है कि हर साल कितने व्यक्ति की रिटायरमेंट होने वाली है, कितने व्यक्ति व्यक्तियों का क्या है जो औसत दर एक्सीडेंट के कारण जो हमारी पोस्ट कम हो जाती है, या कुछ ऐसे व्यक्ति भी होंगे जो रेजिग्नेशन दे देते हैं, छोड़ के चले जाते हैं, या कुछ एक ऐसे होंगे जिनका प्रमोशन होता है, है ना। सबकी रेशो पता होती है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर।
है ना। सब होते हैं ना एक ऑर्गेनाइजेशन में जो एनालिसिस करने वाला व्यक्ति जो होता है ना, रिसर्च मेथड करने वाला, रिसर्च मेथोडोलॉजी वाला व्यक्ति होता है, वो इन सभी चीज़ों को नोट डाउन करता है कि कितने कैसे हमारे ऑर्गेनाइजेशन में एक्टिविटी परफॉर्म की जा रही है, ठीक है। तो इन्हीं के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, फ्यूचर की रिक्वायरमेंट को हम देख सकते हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कितने व्यक्ति और चाहिए। नेक्स्ट है to meet the expansion and the diversification need of the organisation. आपको ये पता लग गया होगा कि अगर आपके बिजनेस के अंदर एक्सपेंशन करनी है, फिर डाइवर्सिफिकेशन करनी है, या फिर क्या कोई भी मॉडिफिकेशन करनी है, उन सभी के लिए हमें क्या है पहले से ही प्लान करते हैं। अब ये देखो, अब मैंने ये सोचा है कि मैं मेरी बिजनेस के अंदर ना पहले क्या है, पहले हमारा एक ही रोड कवर होता था, ठीक है। अब मैं चाहती हूँ कि मेरा दूसरा रोड भी कवर हो, क्या मेरे दिमाग में एकदम से आ जाएगा? नहीं ना। अगर आ भी गया तो क-, ये सोचूंगी ना दो तीन महीने के बाद मैं इसको अप्लाई करूँ कि मुझे जो भी चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी मैं उसको पहले कलेक्ट कर लूँ, राइट। तो हम क्या करेंगे, पहले प्लान करेंगे फ्यूचर के लिए कि जो हम आने वाले जो महीने होंगे ना वो मेरा फ्यूचर ही है, ठीक है। आने वाला जो अब, अब अगर आपने पास्ट प्रेजेंट जो प्रेजेंट टेंस पढ़े होंगे ना, तो अग, आने वाला अगली एक मिनट भी हमारी फ्यूचर है, और पीछे जात जाने वाली तो पीछे जा चुकी है एक मिनट, वो हमारी पास्ट है, जो अभी चल रही है ना वो प्रेजेंट है। समझ पा रहे हो? तो मेरे जो दो महीने का मैंने प्लान बनाना है, बनाया ना, तो ये हमारा फ्यूचर प्लान होगा कि हमारा क्या होगा, ठीक है। Through the man power, man power की हेल्प से क्या कर पाएंगे हम कि organisation future plan will be perform and execute because it's ensure that the people of the desired skill and the knowledge are the available to handle the challenging job requirement. क्या कह रहा है कि अगर हम सिचुएशन, अब देखो कितनी टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, कितने ऐसे सिस्टम्स हो चुके हैं जो कंप्यूटर के साथ चलते हैं। अगर मैं उन व्यक्तियों को अपॉइंट करूं अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जिनको कंप्यूटर चलाना होता होगा, तो आने वाली हर सिचुएशन को फेस कर पाएंगे, क्योंकि सारे के सारे काम कंप्यूटर पे होते हैं। मुझे उनको बार बार ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। अगर किसी को बिल्कुल ही नहीं आ रहा भाई, बिल्कुल नल्ला बंदा है कि जिसको कंप्यूटर ही ओपन ही नहीं करना आ रहा भाई, शट डाउन एंड जो ओपन करना ही नहीं आ रहा बिल्कुल भी, तो मैं उसको ट्रेनिंग दे दे के मैं करूँगी क्या? मैं ऐसे व्यक्ति को अपॉइंट करूँगी ना जिसको जो क्या है उसके अंदर ऑलरेडी वो स्किल हो, उसके अंदर ऑलरेडी वो नॉलेज हो, जिसके कारण जो फ्यूचर में आने वाली जो जितनी भी चैलेंजेस है ना, तो उनको वो क्या कर सके, हैंडल कर सके। तो according to need update your our self, अपनी नीड के अकॉर्डिंग मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने आप को अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। समझ पा रहे हैं? नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि training and development. Training and development का मतलब क्या है? Training and development process is a continuous, continuous process है, because according to change in the technology, environment and the competition we also need to update our employees and the company environment. जैसे जैसे हमारा इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है, कंपटीटर क्या पता नहीं क्या क्या टेक्नोलॉजी लेके आ रहे हैं। आपको मैं बताती हूँ, एक एडवर्टाइजमेंट का तरीका था, हम मैंने परसों तरसों रोड पे देखा था कि जो पिज़्ज़ा की शॉप वाले हैं ना, पिज़्ज़ा कैफ़े वाले हैं, उन्होंने क्या किया, पिज़्ज़ा की ओर अट्रैक्शन करने के लिए क्या किया था, दो व्यक्ति अपनी ऑर्गेनाइजेशन के यहाँ साथ साथ चल रहे हैं पिज़्ज़ा का पोस्टर लेके हुए, पीछे ढोल वाला व्यक्ति चल रहे हैं, बस ये तीन व्यक्ति पूरे रोड पर ऐसे धूम धड़ाका धूम धड़ाका करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो क्या है ये कंपिटिटर जो है पता नहीं क्या टेक्निक अपना ले अपने प्रोडक्ट की ओर अपने कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए। तो कंपिटिटर को देखते हुए भी हमें क्या करना पड़ेगा, ट्रेनिंग देनी पड़ सकती है। अब इन ये देखो कि इन इन दोनों व्यक्तियों के अंदर कितना साहस होगा, हिम्मत ही है भाई, पूरे रोड पे ये दो ही चल रहे हैं, वो भी ढोल के साथ और वो पिज़्ज़ा वाला पोस्टर लेके, समझ पा रहे हो। तो ये क्या है, कंपिटिटर की स्ट्रैटेजी को लेकर उनके और अब आ, जो इन्वायरमेंट में चल रहे इन्वायरमेंट को देखकर, ठीक है, हमारे वातावरण में क्या चल रहा है, क्या टेक्नोलॉजी आ रही है, उनको देखकर हमें क्या करना पड़ेगा, ट्रेनिंग भी देनी पड़ेगी और डेवलपमेंट भी करना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कि fulfil individual need of the employee. Fulfil individual need of the employee. Individual need पता है क्या कर रहे हैं, एम्प्लॉई की नीड कह रहे हैं। जो व्यक्ति आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उसकी नीड। अब जो ये ढोल के साथ चल रहे थे उनकी कुछ एक्सपेक्टेशन होगी, उनको कुछ एक्स्ट्रा में कुछ मिला होगा कि एक्टिविटी बहुत कम लोगों के साथ परफॉर्म की जा सकती है। वो किसी ने तो क्या पता मना भी कर दिया होगा कि नहीं हम नहीं करते, है ना, बट ये, ये उन्होंने कंपनी ने भी लालसा दिया होगा कि हाँ तुम्हें ये देंगे, तुम्हें ये देंगे, तुम्हें बोनस देंगे, तुम्हें टेन परसेंट ऐसा कुछ देंगे, तो तभी वो स्टार्ट होंगे। तो कंपनी हर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एम्प्लॉय चाहता है कि जो उसकी नीड है, जो वो चाहता है वो क्या हो, फुलफिल हो। जैसे कि वो प्रमोशन चाह सकता है या ट्रांसफ़र लेनी है वो ट्रांसफ़र भी चाह सकता है। सैलरी में एनकैशमेंट करना हो, एनकैशमेंट मतलब कि जो आपने कई बार होता, होता है ना कि अगर आप छुट्टी नहीं लेते हो तो छुट्टी के बदले आपको क्या सैलरी कैश में कन्वर्ट हो जाती है छुट्टी। जैसे महीने के अंदर आपकी आठ छुट्टी होती है एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई की, ठीक है, आठ या छः छुट्टी होती है। और जो साल की अगर मैं साल की होती है, सॉरी, वो साल की बारह छुट्टी होती है, हाँ साल की बारह पता नहीं दस छुट्टियाँ होती है, ठीक है। अगर इन दस छुट्टियों इन दस छुट्टियों को आप नहीं लेते तो इसको हम कैश में कन्वर्ट करवा सकती हैं। तो कैश सैलरी कैशमेंट ये होते हैं, सैलरी इंक्री सैलरी इंक्रीमेंट होता है, अदर बेनिफिट्स होते हैं। ये सभी चीज़ें एक एम्प्लॉय चाहता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि help in formulations of the budget. ये बजट में बनाने में भी हेल्पफुल होते हैं। कारण क्या है, क्योंकि आपका जो फाइनेंशियल प्लान होता है वो बजट के ऊपर होता है कि आपको इतना पैसा यहाँ स्पेंड करना है, इनका इतना पैसा आपको यहाँ स्पेंड करना है। तो आप एक मास्टर बजट तैयार करते हो जिसके अंदर आपके हर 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 डिपार्टमेंट वाले होते हैं, इवन होते हैं सेल डिपार्टमेंट वाला होता है, सेल बजट बनाया जाता है, परचेज बजट बनाया जाता है, कैश बजट बनाया जाता है, कैपिटल बजट बनाया जाता है, ठीक है, फिनेंस बजट बनाया जाता है। सारे के सारे बजट एक को मिला के एक मास्टर बजट होता है और मास्टर बजट की हेल्प से हम क्या कर पाएंगे, एस्टिमेट लगा पाएंगे कि इतने इस डिपार्टमेंट को इतने पैसे देने हैं, इस डिपार्टमेंट को इतने पैसे देने हैं।
ठीक है, तो बजट क्या है, एक फाइनेंशियल प्लान है फॉर ए स्पेसिफिक पीरियड के लिए। Estimation of the expenses because it's facilitate the formulation of the budget of the various department. काफ़ी हर एक डिपार्टमेंट के लिए हेल्पफुल होते हैं। अब यहाँ पे आपकी बुक के अंदर ना काफ़ी सारे लेवल दे रखे हैं human resource planning at the different different level, जैसे कि आपका नेशनल लेवल पे, सेक्रेटरियल लेवल पे, इंडस्ट्रियल लेवल पे, यूनिट लेवल पर, डिपार्टमेंटल लेवल पे, जॉब लेवल, सब पे अलग अलग तरह से प्लानिंग होती है। ठीक है, अब बढ़ते हैं हमारे प्लानिंग के process. This is a very most important topic and exam में यही आते हैं। आप देखना, जब मैंने क्वेश्चंस पेपर अपलोड किए थे ना, आपके Human Resource Management के भी हो गए हैं, इनकम टैक्स के भी हो गए हैं, Management Accounting के भी हो गए, retail management, fundamental of insurance, सभी आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं ना, इवन वो चाहे एम कॉम के हैं, बी कॉम के हैं, आप एम कॉम के अंदर ऑपरेशनल रिसर्च आ जाता है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर आ जाता है, रिसर्च, रिसर्च बिहेवियर आ जाता है, ठीक है, और आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट आ जाता है। ये सभी जो क्वेश्चन पेपर आपको मिल चुके होंगे आपको आपके ही चैनल Question Paper पर, ठीक है। लिंक आपको उन सभी जो क्वेश्चन पेपर की वीडियो है उनको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से देख सकते हैं। तो आप वहाँ देखना उन क्वेश्चन पेपर के अंदर वो एमबीए वाले में भी, एम कॉम वाले में भी, बी कॉम वाले में भी प्लानिंग आई हुई थी, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले देखो क्या लिखा हुआ है, analysis organisational objective plan and policy. जब भी हम कोई प्लानिंग करते हैं ना, तो हमें सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशन के प्लान, ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ऑर्गेनाइजेशन जब भी कोई प्लानर होता है, जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन होता है, जो ऑर्गेनाइजेशन में जो मैनेजर होता है वो प्लानिंग करना शुरू कर रहा है, तो कहीं ना कहीं उसको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर यूज़ होने वाली जो स्ट्रैटेजी है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अप्लाई होने वाली जो पॉलिसी है, उसके ऑब्जेक्टिव, उसके मोटिव, उन सभी चीज़ों के बारे में पता होगा, तभी वो प्लानिंग करनी शुरू करेगा। अगर उसको नहीं पता ना, तो उसको यहाँ से शुरू होना पड़ेगा, पहले उनको सभी के बारे में पता होना चाहिए। क्या लिखा हुआ है, when we study on the topic of the human resource planning must be clear about the objective, plan and policy of the overall organisation. अगर आप इस पथ पे जा रहे हो कि हमें प्लानिंग करनी है, तो प्लानिंग करने के लिए सबसे पहले हमारा क्या कर्तव्य बनता है कि आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव, आपके अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्लान, उसकी पॉलिसी, उसकी स्ट्रैटेजी, वो किस तरीके से काम कर रहे हैं, वो सभी पता होनी चाहिए। The objective of the human resource plan are drive from किससे हुआ है, ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव से हुआ है। Human Resource Plan का जो मेन ऑब्जेक्टिव होगा वो उसके ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव से ही डिफाइन कर पाओगे। कहने का मतलब अगर आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव के बारे में पता होगा ना, तभी आप प्लानिंग कर पाओगे, प्लान कर पाओगे कितनी हमें जो लोगों की जरूरत पड़ेगी अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। Ultimate the objective of the human resource planning is then related the future human resource requirement of the future organisation need.
कहीं ना कहीं जो आपकी ह्यूमन रिसोर्स जो प्लानिंग होगी ना, वो रिलेट करती है आपके जो फ्यूचर में चाहने वाले मैन पावर रिसोर्सेज है ना, उनसे रिलेट करती है। It will be ensure that is the maximise the future return on the investment in human resource. पता है क्या कह रहा है? ये बहुत बड़ी लाइन कह दी है आपके लिए, आपके लिए समझना भी बहुत बड़ी बात है अगर आपको समझ में आ जाती है तो। कहने का मतलब, अब देखो ये दो व्यक्ति है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, दो व्यक्ति है, एक है 21 साल का लड़का, एक है 41 साल के पर्सन। ये थोड़ा सा बड़ी उम्र का है, नॉर्मल सी बात है, हम इसको अंकल कहेंगे। ये थोड़ा सा कम उम्र का है, हम इसको थोड़ा सा यंगस्टर कहेंगे, है ना। कंपनी को पर्सन अपॉइंट करना है, दोनों के पास सेम स्किल है, सेम एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो क्या होगा अब एक्सपीरियंस, आप ये मत कह देना कि अब एक्सपीरियंस ये तो 21 का, ये इससे 20 साल बड़ा है तो एक्सपीरियंस इसको ज़्यादा होगा। नहीं, काम करने में एक्सपीरियंस दोनों का तीन तीन साल का है, ठीक है। तो अब ये बताओ कंपनी किसको अपॉइंट करेगी, इसको करेगी, इसको करेगी? ये भी सुन लो, रिटायरमेंट की जो डेट है 50 साल है, कंपनी रिटायर कर देगी व्यक्ति को 50 साल। तो आप बताओ क्या किस व्यक्ति को अपॉइंट करोगे, इसको या इसको? सोच लिया सबने, मोस्ट ऑफ मेरे हिसाब से आपने इसको आंसर दिया होगा, बहुत अच्छी तरह से दिया। बट कारण क्या आपने ये सोचा, मैं बता दूँ। अगर ऑर्गेनाइजेशन इसको अपॉइंट करेगी, अब पहली बात तो देखो ये यंगस्टर है, इसके अंदर एनर्जी है कुछ करने की, कुछ ना कुछ ऐसे होते हैं ना ललक होती है। अब आप सभी इसी स्टेज के अंदर हो, फाइनल ईयर के अंदर हो या फिर उससे बड़ी उम्र के हो, तो कहीं ना कहीं आपको ये होता है कि मैं कहीं जॉब करूँ, मैं कुछ ना कुछ अच्छा उसको आउटपुट दूँ, तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी ये प्रॉफिटेबल होगा, है ना। और दूसरी, जब भी कोई व्यक्ति, जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन किसी एम्प्लॉय को, किसी पर्सन को रिक्रूट करती है ना, तो ये देखती है कि जो जिस व्यक्ति को वो अपॉइंट कर रही है ना, वो मुझे कितना देकर जाएगा। मैं लिख रही हूँ यहाँ पर कितना देकर जाएगा। हर एक ऑर्गेनाइजेशन ये सोचती है कि अगर मैं किसी व्यक्ति को अपॉइंट कर रही हूँ वो मुझे कितना देकर जाएगा। अगर मैं उसके ऊपर सैलरी मान लीजिए बीस हज़ार रुपये है, अब यहाँ पर देखो वो कितने साल यहाँ पर काम करेगा, उनतीस साल तो यहाँ काम करेगा, ठीक है, बारह महीने काम करेगा और बीस हज़ार मान लीजिए सैलरी होगी, राइट, समझ पाए। अब अगर मैं इसको सभी को कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पर ये क्या होगा, इसको अगर इससे मल्टीप्लाई करूँ तो three four three eight into two zero zero zero, तो ये आ जाएगा sixty nine zero, oh my god, मतलब मान लीजिए अप्रोक्स सेवेंटी लाख रुपीज़ क्या देगी कंपनी इसको देगी। अब जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे उसका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा, तो सैलरी भी तो इंक्रीज होगी ना। तो मान लीजिए एक करोड़ वो कंपनी उस व्यक्ति को दे रही है, एक करोड़ बहुत बड़ी अमाउंट हो जाती है। तो कंपनी ये डिसाइड करेगी मैं इसको एक करोड़ रुपए दे रही हूँ, ठीक है, मैं इसको एक करोड़ रुपए दे रही हूँ तो ये मुझे वापस में क्या देगा। तो ये कह रहे हैं कि it will be ensure to the maximise the future return on the investment in the human resource. जो भी हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उसके ऊपर हमारा जो फ्यूचर में रिटर्न होना वो मैक्सिमाइज हो, जो ज़्यादा हो, एक करोड़ के बदले में तीन करोड़ दे के जाए कंपनी को। कंपनी के दिमाग में ये चलती है जब भी आपको अपॉइंट करती है। तो you should also analysis the various other plan क्या करती है वो एक्सपेंशन के बारे में सोच सकती है, डाइवर्सिफिकेशन के बारे में सोच सकती है, या फिर कोई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करनी है उसके बारे में सोच सकती है, या फिर फाइनेंशियल मार्केटिंग के बारे में या प्रोडक्शन के बारे में, सभी चीज़ों का एनालिसिस करती है। Analysis of the overall organization plan and this plan will be help in making the decision about the potential and the human resource requirements. ठीक है, सारे ऑर्गेनाइजेशन को, सारे ऑर्गेनाइजेशन के प्लान को एनालिसिस किया जाता है। ठीक है, other plan will be help in the making. तो ये जो सभी प्लान है ना, हमें डिसीजन लेने के लिए, ये जो सभी एक्टिविटी है ना, हमें डिसीजन लेने के लिए हमें हेल्पफुल प्रोवाइड करती है कि हमें कितनी ह्यूमन की रिक्वायरमेंट होगी। देन उसके बाद हमारे पास आ जाता है कि ह्यूमन रिसोर्स की डिमांड कितनी है। डिमांड समझते हो, डिमांड समझते हो, it is a process of the estimate of the human resource future resources requirement of the right quality and right number, कि कितने नंबर चाहिए। पहले तो आपने क्या देखा कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या, आपके ऑब्जेक्टिव के हिसाब से आपने ये देखा कि हाँ चाहिए या नहीं चाहिए। हमने देखा कि हमें चाहिए, अब चाहिए तो कितने चाहिए, डिमांड देखने की ऑर्गेनाइजेशन में डिमांड है कितनी। तो डिमांड के बारे में बात की जा रही है कि कितनी क्वांटिटी, क्वालिटी, क्या राइट क्वालिटी क्या होगी और क्या राइट नंबर होंगे। मान लीजिए हम हमें सौ व्यक्ति चाहिए, सौ व्यक्तियों की कितनी कितनी एक्सपीरियंस, कितने कितनी क्वालिफिकेशन, कितनी कितनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम सब सेट करेंगे, है ना। As discuss earlier, potential H R requirement in view of the organization plan over a given a period of a time, analysis of the employee the trends क्या कह रहे हैं कि replacement, replacement need of the employee due to the death. अगर आपको अब हमें ये क्या चाहिए, अब हमें देखना है कि हमें डिमांड कितनी है, हमें कितने व्यक्ति चाहिए। तो सबसे पहले देखेंगे कि कितने की रिप्लेसमेंट हो गई है, कितनों ने रेजिग्नेशन दे दिया है, कितनों ने रिटायरमेंट दी है, टर्मिनेशन किया है, ठीक है। प्रोडक्टिविटी ऑफ द एम्प्लॉय देखेंगे, ग्रोथ एक्सपेंशन देखेंगे ऑर्गेनाइजेशन की, अब्सेंटिज्म कितने हुए, कितने छोड़ के जा चुके हैं, कितने लोग क्या है अब्सेंट रहते हैं, सॉरी ये मतलब कि दस व्यक्ति ऐसे हैं जो महीने में दस बार तो छुट्टी मार ही लेते हैं, तो क्या कारण है एब्सेंट होने का, उनको हटा के हम नया व्यक्ति ले आए, है ना। लेबर टर्नओवर है, क्यों व्यक्ति हम जो मैन पावर हमें हमारी ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के जा रही है, ये सभी कारण होते हैं जिनके कारण डिमांड क्रिएट होती है। These are the relevant factor for the human resource forecasting. These are the number of the technique for the estimate the future forecasting the human resource demand. पता है क्या कह रहा है कि ये सभी कारण हैं जिन कारणों की हेल्प से हम क्या करते हैं, हमें डिमांड क्रिएट होती है और इन डिमांड को दोबारा से फिल करने के लिए हमारे पास काफ़ी सारी टेक्निक है। ये टेक्निक है ना, चार नंबर में भी आती है आपकी और छः नंबर में भी आती है और कई बार दो नंबर में पूछ लेते हैं, जैसे कि डी यूनिवर्सिटी और एम डी यूनिवर्सिटी के अंदर दो दो नंबर में, है ना। तो सबसे पहले क्या प्रोसेस है, मैनेजरियल जजमेंट। मैनेजरियल जजमेंट क्या होता है, जिसके अंदर आप क्या है, मैनेजमेंट, टॉप लेवल मैनेजमेंट और लोअर लेवल मैनेजमेंट की हेल्प लेते हैं। जैसे कि स्मॉल स्केल ऑर्गेनाइजेशन होती है, दो तरह की ऑर्गेनाइजेशन पता है, एक तो छोटी होती है, एक बड़ी होती है, है ना, एक तो मीडियम होती है, बट हम यहाँ पे छोटी बड़ी की बात कर रहे हैं। छोटी बड़ी के अंदर क्या होगा, एक जगह हमारे पास अपनी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंड करता है, अगर छोटी है तो कौन सी अप्लाई करेगी, अगर लार्ज है तो कौन सी अप्लाई करेगी। It's totally depend upon the organisation. तो हमारे पास दो अप्रोच है, दो टेक्निक है। जब भी हम किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मैनेजरियल प्रोसेस के थ्रू पर्सन की डिमांड को मध्य मतलब देखते हैं कि कितनी रिक्वायरमेंट है। पहला प्रोसेस क्या है, टो, टो, बॉटम अप अप्रोच। दूसरा क्या है, टॉप डाउन अप्रोच। अब देखो नाम से क्लियर हो रहा है, बॉटम अप मतलब कि बॉटम से ऊपर की ओर जा रही है, बॉटम से ऊपर की ओर जा रही है। बॉटम में कौन होता है, लोअर लेवल के ऑर्गेनाइजेशन के डिपार्टमेंट वाले होते हैं, फिर उसके बाद मिडल लेवल, उसके बाद टॉप लेवल, ठीक है। अब यहाँ पे कहते हैं कि टॉप डाउन, टॉप से नीचे। याद करने की ट्रिक बता रही हूँ, साथ साथ आप इसको याद भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बॉटम अप का मतलब क्या है, जो लाइन मैनेजर वाले होंगे ना, तो मतलब कि लोअर लेवल के मैनेजर होंगे, send their departmental requirement of the human resource to the top management. जो नीचे वाली, अब ये देखो मैं यहाँ पे पैरामीटर्स बना देती हूँ, ठीक है, एक दो तीन, ये टॉप के हो गए हैं, ये मिडल के हो गए हैं, ये लोअर। ये लोअर लेवल वाले डिपार्टमेंट वाले क्या करेंगे, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये इंफॉर्मेशन टॉप लेवल के पास भेजेंगे, ठीक है। तो बॉटम अप का मतलब होता है कि जो लाइन मैनेजर होंगे वो अपनी रिक्वायरमेंट, मतलब कि मान लीजिए इन्होंने कहा कि हमें क्या सौ व्यक्तियों की और जरूरत चाहिए कि सामान को लोड करे, सामान को रीलोड करे, ठीक है। तो इन सौ व्यक्तियों की जरूरत के लिए हमने क्या किया, टॉप मैनेजमेंट के पास रिक्वेस्ट भेजी। टॉप मैनेजमेंट अल्टीमेट फोरकास्ट करेगा, क्या फोरकास्ट करेगा कि एचआर रिक्वायरमेंट, मतलब कि ह्यूमन रिसोर्समेंट की कितनी रिक्वायरमेंट है पर सारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, entire organisation on the basis of the proposal of the departmental head. हर एक डिपार्टमेंट वाले भेजेंगे, जरूरी नहीं है कि नीचे वाले। अब नॉर्मल सी बात है, डिसीजन इसने लेना है, मान लीजिए मिडिल लेवल वाले ने भी ऊपर भेज दिया है ना, तो क्या है कि हर एक डिपार्टमेंट वाले ऊपर की ओर अपने जितने मैन पावर चाहिए उन सबको रिक्वायरमेंट भेज देगी, हमें सौ चाहिए, हमें अस्सी चाहिए, हमें सत्तर चाहिए। तो कहते हैं मान लीजिए sale department, finance department, purchase department, according to requirement hiring the employee, अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो क्या करेंगे, लोगों को हायर कर लेंगे।
बट टॉप डाउन की बात की जाए, टॉप डाउन के अंदर क्या हो जाता है कि जो टॉप मैनेजमेंट फोर अपने आप फोरकास्ट करते हैं। यहाँ पे इन्होंने अपने आप अपनी सजेशन दी थी कि हमें इतने व्यक्ति चाहिए, बट इसके अंदर टॉप मैनेजमेंट अपने आप फोरकास्ट करता है कि जो ह्यूमन रिसोर्स है कि उनको रिक्वायरमेंट पूरे ऑर्गेनाइजेशन में कितनी है, फिर वो सबसे पूछेगा। थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हो, यहाँ तो नीचे से ऊपर की ओर जा रही थी, यहाँ इसमें क्या है टॉप में ऊपर से नीचे की ओर जा रही है कि अपने आप ही सोच रहा है टॉप मैनेजमेंट वाला कि कितने व्यक्ति चाहिए भाई साहब, ठीक है। The information is supply to the various department, ये जो इन्फॉर्मेशन है सभी जगह फैल जाएगी और कहेंगे कि अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से व्यक्तियों को बताओ, फिर हम अपने आप अपॉइंट करेंगे। तो अपनी रिक्वायरमेंट कैसे क्रिएट की जा रही है, कि रिक्वायरमेंट को कैसे डिटरमाइन किया जा रहा है, मैनेजरियल प्रोसेस से किया जा रहा है, जिसके अंदर मैनेजमेंट इंक्लूड है, वो डिसीजन लेगा कि टॉप से या फिर बॉटम से। अगर इन दोनों प्रोसेस, दोनों अप्रोचेस को मिला दिया जाए तो कौन सी अप्रोच बन जाएगी इसके अंदर, पार्टिसिपेटिव अप्रोच बन जाएगी, जिसके अंदर दोनों बंदे क्या है, टॉप और जो टॉप और जो लाइन मैनेजर मैनेजर वाले हैं दोनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है जी। तो top management and the departmental head meet and decided about the future human resource requirement. तो ये दोनों डिपार्टमेंट मिलकर क्या करेंगे, कितनी ह्यूमन्स की जरूरत चाहिए, कितनी ह्यूमन की रिक्वायरमेंट है, वो उनको डिसाइड कर लेंगे। नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, मतलब नेक्स्ट टेक्निक क्या है आपके पास, work study technique. Work study technique का मतलब क्या है कि जिसके अंदर हम एस्टिमेट करेंगे कि आपका ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कितना काम है, समझ पा रहे हो, on the basis of the work, और कितना काम किस, कितने दिनों में कितने व्यक्ति पूरा कर रहे हैं। मतलब टोटली यहाँ पर वर्क के ऊपर फोकस किया गया है। किसके ऊपर फोकस किया गया है, वर्क के ऊपर focus. This technique is also known as the workload analysis. Workload analysis क्यों कहा गया, क्योंकि वर्क का लोड होगा उसको एनालिसिस करेंगे और इस वर्क को कितने दिनों में कितने व्यक्ति पूरा कर रहे हैं, फिर उस उसके हिसाब से अपॉइंट कर लेंगे। मान लीजिए एक बार क्या है, दस हज़ार यूनिट प्रोडक्शन करने के लिए आए, वो दस लोगों ने कंप्लीट कर दी, अगली बार बीस हज़ार यूनिट आएगी तो आपको तो टोटली अंदाजा होगा कि दस को बीस में किया तो ये कहीं ना कहीं बीस में करेंगे या फिर इससे कम में करेंगे। अभी हम फॉर्मूला करेंगे इसका, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं, the technique, the technique suitable where the estimate workload is easily measure. ये टेक्निक वहीं पर सुटेबल होगी जहां पर आपको ये पता होगा आपको काम कितना करना है भाई साहब, कितना काम करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, under this method estimated total production and the activity is a specific future period और द प्रिडिक्टेड. इसमें आपको क्या है, टोटल प्रोडक्शन आपको पता होनी चाहिए, कितनी एक्टिविटी आप परफॉर्म कर रहे हैं ये पता होना चाहिए, उसी के हिसाब से क्या करोगे फिर आप व्यक्तियों को अपॉइंट कर लोगे। This information is translated to the number of the man hours required to the production. सीधा आप देखो एग्जाम्पल पे करते फिर इसको पढ़ेंगे।
फिर आपको मेरे हिसाब से बेटर वे में समझ में आएगा। देखो आपके पास एग्जाम्पल है, आपकी बुक का ही एग्जाम्पल है कि एस्टिमेशन प्रोडक्शन क्या थी आपकी साल के अंदर तीन लाख यूनिट थी। फिर देखा कि जो तीन लाख यूनिट को और जो आपके जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो काम करने वाले व्यक्ति है ना, वो डेली क्या है, उनको चाहिए था प्रोड्यूस द ईच यूनिट. हर एक एक यूनिट को प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए उन्हें दो घंटे चाहिए थे। अब नॉर्मल सी बात है, तीन लाख यूनिट बनानी है और वो एक यूनिट को दो घंटे बना रहे हैं, तो तीन लाख यूनिट को कितने घंटे में बनाएंगे? तो एक यूनिट के लिए वो दो घंटे ले रहे थे, ठीक है, तो तीन लाख यूनिट के लिए कितने घंटे लेंगे? तीन लाख गुना में दो, तो मतलब छः लाख घंटे लेंगे वो, है ना, छः लाख घंटे लेंगे वो। तो छः लाख घंटे लेंगे, ठीक है, इतना आगे समझ में। Man power needed to meet the estimated production, छः लाख घंटे लेंगे। तो वर्कर एबिलिटी क्या होगी? पंद्रह सौ घंटे हैं, इतनी प्रोडक्शन करनी है, इतने आपके पास घंटे हैं, यूनिट सेम है, तो आपको क्या करोगे, इसको डिवाइड कर दोगे, दैट मीन्स आपको चार सौ वर्कर की ज़रूरत है। चार सौ वर्कर तीन लाख यूनिट को प्रोड्यूस कर देंगे। अब आपको ये एस्टिमेट हो जाएगा कि अगर एक व्यक्ति एक, एक यूनिट को दो घंटे बना रहा है तो जैसे जैसे यूनिट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपके वर्कर्स भी बढ़ते जाएंगे। बढ़े हुए व्यक्तियों की जो रेशो होगी क्या है, वो इंक्रीज होती चली जाएगी। अब मान लीजिए चार लाख व्यक्ति होंगे, चार लाख यूनिट होगी, तो चार लाख को दो से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ लाख घंटे चाहिए, है ना, आठ लाख घंटे डिवाइड में पंद्रह सौ, उतने वर्कर आ जाएंगे। समझ पा रहे हैं? तो यहाँ पे यही कहा गया है, demand of the human resource is a forecasted on the basis of the estimated total production. Human resource को तभी फोरकास्ट कर पाओगे जब आपके पास ये पता होगा कि आपको प्रोडक्शन कितनी करनी है। अब हमें ये पता था तीन लाख प्रोडक्शन करनी है, इनका तो दिया हुआ था दो घंटे यहाँ लेते हैं, टोटल हमारे पास पंद्रह सौ घंटे एबिलिटी है वर्कर्स की करने की। तो यूनिट के ऊपर डिपेंड करता है, जितना जितना काम होगा वैसे वैसे पर्सन को अपॉइंट कर लेंगे। नेक्स्ट आ जाता है रेशियो ट्रेंड एनालिसिस। रेशियो का मतलब होता है जब किसी चीज़ को आप कंपेयर कर पा रहे हो। कंपेयर करने का मतलब कि यहाँ पर प्रोडक्शन लेवल को और नंबर ऑफ वर्कर्स को, कितने वर्कर्स अवेलेबल है उनको कंपेयर कर पा रहे हो कि कौन कितनी रेशियो में है। मान लीजिए आपका एनुअल प्रोडक्शन एक लाख था और वर्कर आपके पास पाँच सौ थे, दैट मीन्स पाँच सौ वर्कर्स ने एक लाख यूनिट को प्रोडक्शन प्रोड्यूस किया है, ठीक है, तो इनका रेशियो कितना आ गया, one is to two hundred, मतलब कि एक वर्कर ने दो सौ यूनिट को प्रोड्यूस किया है। समझ पा रहे हो कि एक वर्कर ने दो सौ यूनिट को प्रोड्यूस किया है, तो one worker is required to produce two hundred units per annual. अगर हमें एस्टिमेट करना हो कि एक लाख चालीस हज़ार यूनिट को प्रोडक्शन करने के लिए आपको कितने वर्कर्स चाहिए होंगे, क्या आप बता सकते हैं? जल्दी से कर, करके दिखाइए जल्दी से। अब देखो आप यही करोगे ना कि एक चलो पहले आप थोड़ा सा कैलकुलेट करो। अब देखो यहाँ पे क्या है, अब मेरे हिसाब से आपने सभी ने कैलकुलेट कर लिया होगा। अब देखो यहाँ पे क्या है, रेशो क्या होता है, ए इज टू बी है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, राइट। अब हमने यही तो किया है, एक लाख बटे में पाँच सौ, है ना, दो हज़ार आएगा मेरे हिसाब से ये, एक सेकेंड, एक लाख है ना, नहीं ठीक है, दो सौ यूनिट को प्रोड्यूस करता है। अब हमें एक लाख चालीस चाहिए तो एक लाख चालीस नीचे हो जाएगा, ठीक है। दो सौ यूनिट को वो प्रोड्यूस करते हो, कितने वर्कर्स चाहिए हम यहाँ से निकाल पाएंगे। That means इस इतने यूनिट्स को प्रोड्यूस करने के लिए हमें सात सौ वर्कर्स चाहिए। हो गया समझदार। तो रेशो ट्रेंड का मतलब कहते हैं कि कितना आपका प्रोडक्शन है, कितने आपके वर्कर्स एग्जिस्टेंस में, तो अगर आपके पास नेक्स्ट प्रोडक्शन की अमाउंट दी हुई है तो आप इसको इसलिए से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है इकोमोनेट्रिक मैट्रिक्स, सॉरी इकोमेट्रिक्स मॉडल। नाम से क्लियर है, इको एंड मैट्रिक्स, जहां पर आपका मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से यूज हो रहा है, जहां पर आप मैथमेटिक्स की टेक्निक्स को, स्टैटिस्टिक्सकल की टेक्निक्स को, जहां पर आप इजीली कंपेयर कर पाते हो, डाटा को इजीली परफॉर्म कर पा दिखा सकते हो, उनका यूज करके भी आप क्या कर सकते हो, आप अपने वर्कर्स की वर्कर्स की डिमांड को एस्टिमेट कर सकते हो, ठीक है। This model create a established, established the relationship between the dependent variable to be predicting the independent variable. नजर नहीं आ रहा, ये लो, ठीक है। डिपेंडेंट वेरिएबल प्रिडिक्ट करते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को। That means आप अगर आपके पास ह्यूमन मैन पावर है तो आप सेल उसकी टोटल प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हो। अगर आपके पास मैन पावर ही नहीं है तो आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो भी ज़्यादा बहुत सारे इफेक्ट होंगे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है दिलीप टेक्निक। दिलीप टेक्निक क्या है, जब आप क्या है काफ़ी सारे बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हो, जितने भी मार्केट में बैठे हैं ना, उन सभी एक्सपर्ट्स को बुला लेते हो और उनको अपनी मार्केट की सिचुएशन, अपने बिजनेस की सिचुएशन को बताते हो, और वे सभी जने इकट्ठे होते हैं, ठीक है। मान लीजिए सारे इकट्ठे हो गए, ठीक है, ये सभी जने अपना अपना ओपिनियन देंगे, एक कॉमन ओपिनियन पे पहुंचेंगे जिस पे सारे के सारे जने सहमत होंगे और उस मेन ओपिनियन को मान लेंगे कि हाँ इतने व्यक्ति चाहिए, उसे कहते हैं Dilip technique. That's it. Experts बुलाएंगे, अगर उनमें से एक भी मान लीजिए फिफ्टी परसेंट व्यक्ति खुश है, फिफ्टी परसेंट व्यक्ति खुश नहीं है उस डिसीजन से, तो क्या होगा, फिर एक नया फिर डिसीजन तैयार किया जाएगा, ठीक है। तो क्या है, the human resource experts collect the man power need, summarise the various response and the prepare the report. एक रिपोर्ट प्रिपेयर करेंगे जिसके ऊपर सभी लोग सहमत होंगे, और जब तक सहमत नहीं होंगे ये जो प्रोसेस है कंटिन्यूसली चलती रहेगी। एस्टिमेट सप्लाई कैसे करा के प्रेजेंट में जो एग्जिस्ट है वो, और जो ज़्यादा चाहिए potential additional of the human resource ज़्यादा चाहिए उसको प्लस कर देंगे, अगर हमें हटानी है तो उसे हम लेस कर देंगे।
ठीक है, इस तरह ये सभी जो टेक्निक्स थी ये हमारी डिमांड को फोरकास्ट करने की थी कि हम किस तरह से व्यक्तियों को मतलब अपॉइंट करने के लिए हमारे पास जो टेक्निक्स थी, मैनेजरियल देखी आपने, वर्क लाइन देखी, ठीक है, रेशो देखी, दिलीप देखी, इकोमेट्रिक्स देखी, ये सभी क्या है आपकी टेक्निक्स है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, मैन पावर को देख सकते हो कि हमारे बिजनेस के अंदर कितनी चाहिए। ठीक है जी, अब नेक्स्ट आ जाता है, आपने डिमांड तो देख ली, अब देखेंगे सप्लाई मार्केट में कितनी है, मैन पावर कितने अवेलेबल है, ह्यूमन रिसोर्स है या नहीं है। कह रहे कि with the help of the demand forecasting it will be help to provide the determine the supply. Supply करने में हमें हेल्प प्रोवाइड करता है। Supply forecasting is determine the size and the quality of the present and the potential human resource available for the from the within and outside the organisation to meet the future demand of the human resource. समझ में आ रही है क्या कह रहे हैं? ये कह रहा है आपने ये तो देख लिया कि आपको इतने व्यक्ति चाहिए, ठीक है, बट इन व्यक्तियों को कहाँ से लेकर आएँगे, सोर्स क्या होगा आपका, इंटरनल से मतलब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से लेके आएँगे या ऑर्गेनाइजेशन के बाहर से लेके आएँगे। समझ पा रहे हो कि कहने का मतलब कि आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से लेके आओगे तो ज़्यादा खर्चा पानी नहीं होगा, अगर आप ऑर्गेनाइजेशन के बाहर से लेके आओगे तो आपका ज़्यादा खर्चा पानी बैठेगा। तो आप सप्लाई देखोगे कि आपकी सप्लाई कहाँ से होने वाली है। सप्लाई मोस्टली क्या होगा, प्रेजेंट या फिर एग्जिस्टिंग मैन पावर की ओर से देखेंगे, ठीक है, potential addition of the man human resource को देखेंगे या फिर potential losses of the human resource देखेंगे। ये सप्लाई इनके थ्रू से हो रही है। ये अभी मैंने आपको समझा दिया, अब हम डीपली पढ़ेंगे इसको क्या कह रहा है कि एग्जिस्टिंग मैन पावर का मतलब क्या है कि existing man power refer the present inventory of the human resource. हर एक के डिपार्टमेंट में होगा, एज वाइज होगा, सेक्स वाइज होगा, ठीक है, मैरिटल स्टेटस के अकॉर्डिंग होगा, एक्सपीरियंस वाइज होगा, क्वालिफिकेशन के द्वारा होगा। ये सभी क्या है हमारे इंटरनल मोबिलिटी है। मीन्स की इंटरनल मोबिलिटी का मतलब क्या है, जहाँ पर आपकी ट्रांसफ़र होती है, प्रमोशन होता है, डिमोशन होता है, उन्हीं पोस्ट खाली होती रहती है, उन्हीं के ऊपर दूसरे व्यक्ति अपॉइंट होते रहते हैं। ठीक है जी। नेक्स्ट क्या है, potential additional of the human resource क्या है। पोटेंशियल एडिशनल मीन्स की इंक्रीजिंग द मैन पावर. क्या कह रहा है, increasing the man power through the, आपको एडिशन करना है, मीन्स की प्लस करना है। अभी हमने यहाँ दिलीप वाली टेक्निक में देखा ना, एग्जिस्टिंग प्लस एडिशनल माइनस जो आपने हटानी है। हटाने वाला तो पता लग गया होगा कि, अ, रिटायरमेंट ले लेता है, रिट्रीचमेंट ले लेता है, डेथ हो जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है, टर्न ओवर हो जाती है, एब्सेंटिज्म हो जाता है, कुछ भी काफ़ी सारे कारण थे। एडिशन किस तरह से हम करेंगे, हम उनकी रिक्रूटमेंट करेंगे, सिलेक्शन करेंगे। फोर्थ चैप्टर हमारा इसी के ऊपर बेस है। ट्रांसफ़र कर देंगे, प्रमोशन कर देंगे, सभी सारे काफ़ी सारे मेथड हैं। और जो लॉस होने के काफ़ी सारे तरीके क्या है, डेथ, रिटायरमेंट, रिटायरमेंट है, रेजिग्नेशन है, रिट्रीचमेंट है, ये सभी आपके मैन पावर को हटाने के तरीके हैं। नेक्स्ट क्या है कि ह्यूमन रिसोर्स प्रोग्रामिंग और the estimated the net human resource. अभी तक हम क्या करते जा रहे हैं, अब ये कहोगे कि पता नहीं कितनी देर होगी मैडम को इन व्यक्तियों को अपॉइंट करते हुए, लगाएगी या नहीं लगाएगी? लगाऊंगी, अभी देखो थोड़ा। पहले हमने क्या किया, ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को देखा, याद इसलिए साथ साथ करवा रही हूँ कि आपको थोड़ा सा ट्रिक याद हो जाए। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव के बाद क्या है, डिमांड, डिमांड के बाद क्या है, सप्लाई, सप्लाई के बाद क्या है, नेट निकालना। डिमांड और सप्लाई में से जो बैलेंस निकलेगा उसे नेट कहेंगे, ओ डी एस एन। कहते हैं after estimate the future demand and supply, last page रह गया, देखो क्या बात है, चैप्टर फिनिश होने वाला है। फ्यूचर की डिमांड और सप्लाई को देखकर उनका नेक्स्ट स्टेप क्या है, उनका गैप निकालना, दोनों के बीच में गैप निकालना। जब हम सप्लाई में से जब हम डिमांड माइनस कर लेंगे, सप्लाई हमारे पास मान लीजिए सौ व्यक्ति हैं, हमें चाहिए केवल सत्तर व्यक्ति, हमारे पास डिमांड क्या है, तो जो तीस व्यक्ति बचेंगे को नेगलेक्ट कर देंगे, दैट्स इट। समझ पा रहे हैं? The gap has to be measured both the qualitative and the quantitative term. The human resource programming is also called the net human resource requirement. Supply of the human resource minus के demand of the human resource on the basis of the human resource programming, surplus and shortage of the HR can be determined. जो भी आपके पास सरप्लस होगी, जो भी आपके पास शॉर्टेज होगी, उसको डिटरमाइन करेंगे, ठीक है। Implementation of the HR plan, आखिर में आके हम क्या करेंगे, जो हमने देखा है जितनी हमें मैन पावर चाहिए उसको हम क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे, उसको हम अप्लाई करेंगे। अप्लाई कैसे कि शॉर्टेज ऑफ अगर है हमारे पास, ठीक है, fill through the recruitment and selection. अगर फिर भी हमारे पास कम पड़ गए, मान लीजिए इतनी मैंने कहा सत्तर ही जरूरत है, बाद में भी ये कहा कि हाँ सात डिपार्ट सात एक और डिपार्टमेंट से कहता है कि हमें मुझे सात व्यक्ति की और ज़रूरत पड़ी है, तो उन सात व्यक्तियों को दोबारा से फिर रिक्रूट कर लेंगे। अगर सरप्लस है तो कहीं और एडजस्ट कर देंगे, ठीक है। Prepare the strategy in apply in a real life and organisation. ये फिर हम क्या करते हैं, जो जितना भी हम अभी से पढ़ते आ रहे थे ना, वो ऑब्जेक्टिव की है, डिमांड की, सप्लाई की, नेट प्रोग्रामिंग के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के टाइम हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को एक्चुअल में अप्लाई कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, कंट्रोल एंड अप्रेजल। नॉर्मल सी बात है, हर एक चीज़ के अप्लाई करने के बाद उसको हम क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, उसके ऊपर देखते हैं कि काम सही हो रहा है या नहीं हो रहा। अब देखो हमारे पास ये पूरी प्रोसेस थी ना, ऑर्गेनाइजेशन को उसके ऑब्जेक्टिव के बारे में पता होना चाहिए, फॉर डिमांड को फोरकास्ट करना होना चाहिए, इसमें सभी टेक्निक हमने पढ़ ली, सप्लाई देख ली हमने किस तरह से होती है, प्रेजेंट से होती है, एडिशन होता है, लॉसेस के शुरू होते हैं, प्रोग्रामिंग हमने क्या किया, एस्टिमेट कर लिया, नेट जो गैप हमें निकालना था, फिर हमने इंप्लीमेंटेशन भी कर लिया, फिर हमने क्या किया, कंट्रोल एंड अप्रेजल भी कर लिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, कुछ एक बैरियर आते हैं, बैरियर कुछ नहीं है, कॉमन से हैं, आप इसको अपनी बुक से इजीली पढ़ सकते हैं। बैरियर नॉर्मली क्या आते हैं, अब देखो जैसे जैसे इन्वायरमेंट में चेंज हो रहा है, कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, मैन पावर की इच्छाएं नहीं कंट्रोल हो रही है, ये सभी हमारे बैरियर्स के अंदर ही आ जाएगी, ठीक है। हम मैन पावर को समझ नहीं पा रहे अच्छे तरह से, ओवर कंपटीशन हो रहा है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। मैंने सोचा था कि अगर मान लीजिए कई बार होता है ना कि उसकी क्वालिफिकेशन भी है, मैं जैसे कि मुझे अपॉइंट करने हैं दस व्यक्ति अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, स्टार्टिंग से हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं ना, तो उसको मैंने क्या बोला था, उसको एम कॉम होना चाहिए, ठीक है, एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और उसे बच्चों की समझ होनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वो किस तरह से बच्चे पढ़ेंगे, कैसे पढ़ना चाहेंगे। तो क्या है कि जो एम कॉम भी है उसके पास एक्सपीरियंस भी, अंडरस्टैंडिंग भी है, बट फिर भी काम अच्छे से नहीं कर रहा भाई, तो कहीं ना कहीं डीमेरिट्स क्रिएट हो जाती है। तो इस तरह के से अब जो मैन पावर की प्लानिंग करना, उसे अपॉइंट करना एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत बड़ा टास्क है, ठीक है। उम्मीद आपको ये जो चैप्टर है समझ में आया होगा। और जो क्वेश्चन पेपर का जो स्पेशल चैनल बनाया आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, प्लीज़ उस चैनल पर विजिट कीजिए और अपनी नीड के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पेपर को देखिए। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर भी अवेलेबल है, व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं। पर व्हाट्सएप पे करने के लिए आपकी एक कंडीशन है कि आप क्या है प्रॉपर फॉर्मेट में करें, कि आपका नाम, आपकी यूनिवर्सिटी का नाम और आपको क्या चीज़ की ज़रूरत है, क्योंकि आपको पता है कि इस चैनल पर क्या है, तीन तरह की फैकल्टी अवेलेबल है, साइकोलॉजी की है, साइंस की है और कॉमर्स के लिए मैं हूँ। तो आप प्रॉपर बताइए तो टीम हम मेरे पास प्रॉपर वे में आपका मैसेज फॉरवर्ड कर देंगी, ठीक है। और जो ये नोट्स है आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएंगे, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक, क्वेश्चन पेपर चैनल का लिंक, आपके क्वेश्चन पेपर जितने भी सब्जेक्ट है आपके, उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है जी। Thank you for watching this video, have a nice day. मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, जॉब एनालिसिस के अंदर।